नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। हाय एवरीवन, मैं हूँ आपका दोस्त shammi narang और यह है मेरा सबसे करीबी दोस्त मिस्टर mic. रोजमर्रा की जिंदगी में जब भी उलझने, सवालात जहन में दस्तक देने लगते हैं, मैं इन्हीं मिस्टर mic का ये जालीदार दरवाजा खटखटाकर mann ki baat कर लेता हूँ। और वैसे भी mann ki baat का कॉपीराइट सिर्फ मोदी साहब के पास तो है नहीं। अब देखिए ना, इन महाशय के सामने आते ही एक्साइटेड हो जाता हूँ बहुत सी बातें करने के लिए। जैसे कि बैठे-बैठे अभी एकदम से ख्याल आया कि हम सभी सुबह तैयार होकर स्कूल के लिए, कॉलेज के लिए, नौकरी या काम धंधे के लिए घर से निकल जाते हैं और बाहर निकलकर रिक्शा या ऑटो करते हैं या फिर बस, ट्रेन, मेट्रो या फिर अपनी सवारी से ऑफिस या दुकान पहुँचते हैं, कॉलेज पहुँचते हैं, स्कूल पहुँचते हैं। पूरा दिन पढ़ते हैं या काम करते हैं, दोस्तों के साथ चाय पीते हैं, लंच करते हैं और जब फारिग हो जाते हैं, फ्री होने पर वापस घर के लिए निकल पड़ते हैं। हाँ, लौटते वक्त कभी-कभी सीधा खेलने या फिल्म आदि देखने चले जाते हैं। <laughs> शादीशुदा यानी मैरिड लोग बच्चों के लिए टॉफी या चॉकलेट और बीवी के लिए मिठाई, गोलगप्पे, चाट वगैरह पैक करवा लेते हैं। यानी बहुत से कई छोटे-मोटे काम निपटाते हुए हम लोग घर पहुँच जाते हैं। तो मिस्टर mic, आप ही बताइए, क्या हमें दिन भर में कहीं कोई hindu या मुसलमान मिला? <laughs> क्या हमने दिन भर में किसी hindu या मुसलमान पे कोई जुल्म किया? हमें जो भी मिला वो था अखबार वाले भैया, दूध वाले भैया, हमारे रिक्शे वाले भैया, पान वाले भैया, चाय वाले भैया, bus conductor, school, college, office के दोस्त, आने जाने वाले, मिलने मिलाने वाले लोग। जब ये सब लोग भैया और दोस्त हैं तो बताइए मिस्टर mic, इनमें hindu या मुसलमान कहाँ हैं? दिन भर में हमने तो किसी से नहीं पूछा कि भाई तुम hindu हो या मुसलमान। अगर तुम hindu हो या मुसलमान हो तो हम तुम्हारी बस में सफर नहीं करेंगे, तुमसे पान सिगरेट नहीं खरीदेंगे, आपके हाथ की चाय नहीं पिएंगे, आपकी दुकान से टॉफी या बिस्कुट नहीं लेंगे। मिस्टर mic, हमने कसम से साबुन, दूध, आटा, नमक, कपड़े, जूते, अखबार, टॉफी, मिठाई खरीदते समय किसी से यह सवाल नहीं किया कि यह सब जरूरी सामान बनाने या उगाने वाले hindu हैं या मुसलमान।
मिस्टर mic, जब हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में मिलने वाले लोग hindu या मुसलमान नहीं होते तो फिर क्या वजह है कि इलेक्शंस अनाउंस होते ही हम hindu या मुसलमान हो जाते हैं? गाय hindu हो जाती है, <laughs> बकरा मुसलमान बन जाता है। आ, वो जो बांसुरी होती है, बांसुरी सिर्फ़ कृष्ण की होकर रह जाती है और शहनाई महज उस्ताद बिस्मिल्लाह खान साहब की हो जाती है। मुझसे इलेक्शन मीटिंग्स में बार बार पूछा जाता है कि आप ज़ोर देकर बताइए कि आप shammi हैं या शमीम हैं। बड़ी मज़े की बात है ना? इलेक्शन के थोड़े दिन बाद तक भी यह सिलसिला चलता ही रहता है और फिर सबको साथ लेकर विकास करने की बातें बिल्कुल वैसे ही शुरू हो जाती हैं। मिस्टर mic, आपका सामना तो रोज अच्छे अच्छे ज़हीन लोगों, इंटेलेक्चुअल्स, फिलोसोफर्स, नेताओं, अभिनेताओं, मीडिया के एंकर्स, ब्रॉडकास्टर्स सभी से होता है, हाँ? और आपको ना चाहते हुए भी इन्हें झेलना पड़ता है। सो मिस्टर mic, मेरे दोस्त, इससे पहले तुम मेरी बातों से बोर हो जाओ और खुद ब खुद अपनी ये वाली तार निकाल दो। क्यों ना हम दोनों इजाज़त ले लें अपने इन दोस्तों से, इस वादे के साथ कि फिर मिलेंगे नए मुद्दे के साथ, नए ख्याल के साथ। Thank you so much.